हेलो इन्वेस्टर्स, आप सभी का स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल STOCK BAJAR में। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाटा स्टील के बारे में, जिसमें कि हमें काफ़ी दिनों से काफ़ी गिरावट देखने को मिल रही है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि इतनी गिरावट के बाद इस स्टॉक में हमें क्या करना चाहिए, बाय, सेल या फिर होल्ड। एंड साथ ही जानेंगे कि क्या हम इसमें एक्यूमुलेट कर सकते हैं या नहीं। तो आइए वो सब जाने उससे पहले आज के शेयर का परफॉर्मेंस देख लेते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, आज भी शेयर में हमें दो परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। एंड शेयर पिछले क्लोज एक हज़ार चवालीस के सामने आज एक हज़ार तीस पे गैप डाउन ओपन हुआ था एंड वहीं लगभग एक हज़ार इकतीस का हाई बना के एक हज़ार दस का लो बना चुका है एंड मार्केट एंड होते तक एक हज़ार तेईस पे क्लोजिंग दी है। तो यानी कि आज इसमें हमें काफ़ी गिरावट देखने को मिल रही है। तो वहीं अगर हम पिछले पाँच दिन की बात करें तो उसमें भी जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो गिरावट ही हमें लगातार देखने को मिल रही है। तो वहीं अगर हम पिछले एक मंथ की बात करें तो उसमें भी शेयर लगातार बारह परसेंट की गिरावट हमें दिखा चुका है। तो पिछले एक मंथ से काफ़ी गिरावट हमें इस शेयर में देखने को मिल रही है। तो वहीं अगर हम छः मंथ की बात करें तो उसमें भी शेयर ने माइनस बारह परसेंट के रिटर्न दिए हुए हैं, यानी कि पिछले कुछ टाइम से शेयर में काफ़ी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। अगर हम इसके 52 वीक हाई की बात करें तो वो है पंद्रह सौ चौंतीस रुपये का एंड अभी शेयर एक हज़ार के आसपास ट्रेड करता हुआ नज़र आ रहा है, यानी यानी कि अपने 52 वीक हाई से ये काफ़ी डाउन चल रहा है। तो, तो जैसे कि हमने देखा कि शेयर काफ़ी डाउन चल रहा है एंड अपने 52 वीक हाई से बात करें तो ये 33% अभी डिस्काउंट पे मिल रहा है। एंड वहीं अगर हम इसके लो की बात करें तो वो है नौ सौ इक्यानवे का, तो आज तकरीबन उसी के आसपास हमें पहुंचता हुआ नज़र आ रहा है। तो, तो वहीं अगर हम इसके रिजल्ट की बात करें, फाइनेंशियल की बात करें तो 2021 एंड 2022 में इन कंपनी ने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दिखाया था एंड लगभग डबल प्रॉफिट होता हुआ हमें 2022 में अगले साल के मुकाबले होता हुआ दिखा था। तो इसमें हमें फाइनेंशियल में कोई कमी नज़र नहीं आई थी, लेकिन शेयर प्राइस हमें प्रेशर में देखने को मिला था। तो आइए जान लेते हैं पहले शेयर प्राइस में इतनी गिरावट हमें क्यों देखने को मिल रही है एंड उसके बाद जानेंगे कि इतनी गिरावट के बाद क्या हम इसमें एक्यूमुलेट कर सकते हैं या नहीं। तो एक्सपर्ट की माने तो मेटल प्राइसेस में जो करेक्शन आया है इसके चलते इसमें हमें गिरावट देखने को मिली है। तो वहीं इसके अलावा भी एक्साइज ड्यूटी जो कि गवर्नमेंट ने बढ़ा दी थी, तो इसके चलते हमें इसमें और भी गिरावट देखने को मिली थी। एंड इसके अलावा अगर हम देखें तो एक्सपर्ट का मानना है कि अब इंडिया में जो मानसून है वो जल्द ही आने वाला है एंड जैसा कि देखा गया है कि मानसून में मेटल सेक्टर की डिमांड काफ़ी कम हो जाती है, क्यों इसके चलते भी एक्सपर्ट का मानना है कि आने वाले क्वार्टर में हमें काफ़ी कम अर्निंग्स देखने को मिल सकती है। एंड अगर ऐसा होता है तो उसमें कोई भी आश्चर्य की बात नहीं होगी। इस सब वजह के चलते टाटा स्टील के शेयर में हमें प्रेशर देखने को मिल रहा है। हम स्वस्तिक इन्वेस्टमेंट के Equity research analyst Puneet Patni ji का माने तो उनका कहना है कि टाटा स्टील में गिरावट की कई वजह सामने आई है। एक तो है रियल एस्टेट बिजनेस का फॉल होना, तो उसके उसके साथ साथ रॉ मटेरियल्स की प्राइसेस जो कि पिछले काफ़ी टाइम से कोरोना के बाद बढ़ रही थी, तो इसके चलते काफ़ी प्रेशर में ये सेक्टर देखने को मिल ही रहा था। उसमें भी गवर्नमेंट ने जो आप सभी जानते ही होंगे कि 15% की एक्सपोर्ट ड्यूटी बढ़ा दी थी, तो उसके चलते अब शेयर काफ़ी प्रेशर में आ गए थे एंड एक ही दिन में हमें काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली थी, तो उसके ऊपर भी हमने आपको वीडियो बना के दे दिया था। तो सभी कारण के चलते हमें 35% का करेक्शन 52 वीक हाई से अभी देखने को मिल रहा है। तो अगर रवि सिंघल जी का माने, उनका मानना है कि गवर्नमेंट ने जो इंपोर्ट ड्यूटी घटाई थी एंड एक्सपोर्ट ड्यूटी जो बढ़ाई थी, उसके चलते शेयर में प्रेशर देखने को मिला था। तो उसके चलते उन्होंने कहा कि हमें 800 तक के लेवल की गिरावट इसमें देखने को मिल सकती है। एंड इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि कुछ की मूवमेंट होंगे जो कि है चाइना में कैसे अनलॉक होता है, साथ ही चाइना कैसे पैकेजेस इसके लिए जाहिर करती है, तो ऊपर कमोडिटी प्राइस निर्भर रहेगी। तो इसके चलते इसमें हमें और भी गिरावट देखने को मिले तो उसमें कोई भी आश्चर्य नहीं होना चाहिए। तो उन्होंने बताया कि अगर आप इसमें एक्यूमुलेट करना चाहो, आप और भी शेयर खरीदना चाहो, तो फिर आप 900 से 800 तक के लेवल के ऊपर खरीद सकते हो एंड 700 तक के लेवल तक ये जाता है तो फिर आपको इसमें सेल बिल्कुल कर देना चाहिए। एंड आने वाले टाइम में उन्होंने टारगेट भी बताए हैं 1270 से 1370 के बीच। तो अब अगर ओवरव्यू की बात करें तो सबका मानना है कि इसमें और भी गिरावट होती हुई हमें देखने को मिल सकती है। तो अगर आप मिड टर्म में इसे होल्ड कर सकते हो तो फिर आपको होल्ड करना चाहिए, या फिर शॉर्ट टर्म में तो इसमें आपको गिरावट ही देखने को मिलेगी, क्योंकि क्वार्टर्स के नंबर भी इसके डाउन होते हुए ज़रूर नज़र आएंगे। तो आप मिड टर्म तक होल्ड कर सकते हो तो फिर आपको बने रहना चाहिए। अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए हो तो फिर आपको इसमें शेयर से एग्जिट ले लेनी चाहिए। एंड अगर आप कुछ लंबे टाइम के लिए सोचते हो तो फिर आपको ये 800 से 900 के लेवल के बीच काफ़ी अच्छा बाई बन सकता है, तो फिर आप ज़रूर इसमें एक्यूमुलेट कर सकते हो। तो I hope आपको TATA STEEL SHARE में क्या करना चाहिए एंड आगे क्या इसमें फ्यूचर बन सकता है, इसके रिगार्डिंग कुछ जानकारी मिली होगी। तो अगर ऐसा है, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एंड अपने सभी दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।